आपके ऊपर किस शक्ति का हाथ है? कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है? दिल से चुनिए कोई भी एक फूल। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि आप खुश रहें, सेहतमंद रहें और अपने परिवार का ख्याल रखें। आप अपने कैरियर में आगे बढ़ते रहें, अपने जीवन की सारी मुश्किलों से लड़ने की ईश्वर आपको हिम्मत दे, आपके जीवन की सारी परेशानियाँ दूर हो जाएं, ऐसी हमारी ईश्वर से प्रार्थना रहती है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो लेकर आ गए हैं। जय माता दी, जय श्री कृष्णा आप सभी को। आज आपको पता चलेगा किस शक्ति का हाथ आपके ऊपर है, कौन सी इच्छा है आपकी पूरी होने वाली है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग सा है, आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। आपकी स्क्रीन पर तीन फ्लावर आपको दिखाई दे रहे हैं, उनमें से जल्दी से आपको जो ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है आप चुन लें और देख लेते हैं Tarot कार्ड आज आपके लिए क्या मैसेज लाए हैं। मन को शांत करें और फ्लावर को चुन लें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी के जयकारे लगाना बिल्कुल ना भूलें। हर हर महादेव लिखें, राधे राधे लिखें। तो आई होप आप सबने चुन लिया होगा। तो जिस किसी ने भी चुना है फर्स्ट नंबर का फ्लावर, उसके लिए Tarot कार्ड यही कह रहे हैं कि आपके ऊपर माता रानी की कृपा बनी हुई है, आप माता के भक्त हैं। और कुछ लोगों के लिए ये भी बता रहे हैं Tarot कार्ड कि महादेव के भी भक्त हैं। जी हाँ, बहुत बड़े भक्त हैं, आपकी आस्था पूरी तरह से रहती है। भले ही आप पूजा पाठ करते हुए किसी को नज़र ना आए, आप दिल ही दिल में उन्हें अपना इष्ट मानते हैं और कभी भी आपकी उनके ऊपर आस्था कम नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, आप अपने इष्ट का जो ध्यान करते रहते हैं, आप आस्था में लग मगन रहते हैं, आपकी जो लगन है ईश्वर के प्रति वो कभी कम नहीं होती, चाहे कैसा भी वक्त आ जाए, कितनी भी मुश्किल हो जाए, आपके दिल में जो उनके लिए भरोसा है, जो आस्था है, वो कम नहीं होती। तो आपको एक बात बता दें दोस्तों कि माता रानी और महादेव दोनों ही आपके ऊपर अपना आशीर्वाद बनाए हुए हैं। आपके जीवन में जब भी कोई मुश्किल आती है, अब जब आपको कोई रास्ता नज़र नहीं आता है, तो अचानक से आपको कोई ना कोई ऐसा सॉल्यूशन मिल जाता है, कोई मददगार ऐसा मिल जाता है कि आपको उस समस्या से उबार के ले जाता है। तो ये अचानक यूं ही नहीं हो जाता है, मैजिक हो गया हमारी लाइफ में, जी नहीं, ये आपके इष्ट का आशीर्वाद है। वो ही किसी न किसी को आपकी मदद के लिए भेज देते हैं और आपके जीवन में कभी भी वो आपको किसी भी मुश्किल में अकेला नहीं छोड़ते।
आपके मन में जो भरोसा है, जो आस्था है ईश्वर के प्रति, आपको बता दें वो हमेशा आपके लिए काम करते हैं, हमेशा आपके चारों तरफ एक सुरक्षा कवच बना के रखते हैं। आपके ऊपर कभी कोई ऐसी बड़ी दुर्घटना होने से आपको बचाते हैं, किसी भी मुश्किल में आपको पड़ने से बचाते हैं। आप अपने मन में हमेशा उस ईश्वर के प्रति इसी तरह से आस्था बना के रखिए। जितना संभव हो उनकी पूजा पाठ करें, दान पुण्य करें, उनके लिए अपने जीवन में थोड़ा सा वक्त निकालें, सुबह से उनके लिए मेडिटेशन करें। समझ रहे हैं आप सबको क्या क्या करना बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। आपके मन में जो भी इच्छा है फ्रेंड्स, जो भी आप सोचते हैं कि वो कब पूरा होगा, आपको बता दें ईश्वर को हर किसी का हर किसी का ख्याल रहता है, हर किसी का आशीर, हर किसी को नहीं मिलता इतना आशीर्वाद, इतनी कृपा ईश्वर की जितनी आपके ऊपर बनी हुई है। आपके ऊपर उनकी विशेष कृपा दृष्टि है, वो आपको अपना भक्त मानते हैं, आपको एक बच्चे की तरह हमेशा ट्रीट करते हैं, हमेशा आपको उन मुश्किलों से बचा कर रखते हैं, बड़ी मुश्किलों से। जब भी आपको लगता है इतनी समस्या मेरे साथ ही क्यों हो रही, तो आपको बता दें कि कितनी भी बड़ी समस्या हो वो आपको बहुत छोटे रूप में, हल्के रूप में छू कर जैसे निकल जाती है। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छा समय है आपका, आपकी इच्छाएँ पूरी होने वाली हैं, आपके ऊपर महादेव का हाथ है, माता रानी का हाथ है, बस आपको और किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए लोग आपसे जलते हैं, क्योंकि आपके जो ईश्वर के प्रति आस्था है तो आपका मन भी विचलित नहीं होता है। यही बात दूसरों को अच्छी नहीं लगती कि आप इतनी विपरीत परिस्थितियों में भी कैसे खुश रह लेते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, जलने वालों को जलने दीजिए, क्योंकि जिसके सर पे ईश्वर का हाथ है उसे किसी और की कोई ज़रूरत नहीं है। तो जिस किसी ने भी चुना है सेकंड नंबर के फ्लावर को, तो स्वागत है फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे। आपके लिए ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि आप हमेशा अपने कैरियर में आगे बढ़ें। तो अगर आपने चुना है ये वाइट फ्लावर को, तो Tarot card आपके लिए फ्रेंड्स यही कह रहे हैं कि आपके ऊपर विष्णु भगवान का आशीर्वाद आपको मिला हुआ है, आपको माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। माँ अन्नपूर्णा आपके ऊपर विशेष कृपा रखती हैं। आपको बता दें आपकी आर्थिक स्थिति इतनी खराब नहीं है, आपके पास पर्याप्त धन रहता है, आपका जीवन अच्छे से चल रहा है, पर आपकी महत्वाकांक्षाएं, आपकी इच्छाएं बहुत हैं, तो बिल्कुल भी चिंता ना करें। ईश्वर का आशीर्वाद आपके ऊपर है, माता रानी आपके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए हुए हैं। कहते हैं लक्ष्मी चंचल है, लेकिन आपका मन इतना शांत है, इतने धैर्यवान हैं आप, आपके अंदर एक संतोष की भावना है, संतुष्टि रहती है, इसीलिए माँ लक्ष्मी का आपके ऊपर आशीर्वाद बना हुआ है। आपके जीवन में अब जो समय आने वाला है वो आपकी सारी इच्छाएं पूरी होने वाली हैं। आपको इतना धन लाभ होने वाला है फ्रेंड्स, कहीं से भी आपको रुका हुआ धन आपको मिलने वाला है, या तो फिर आप शेयर मार्केट का काम करते हैं तो आपको कोई बड़ा धन लाभ होने वाला है, कोई शेयर में आपको बहुत अच्छा पैसा मिलने वाला है। अगर आपके मन में कोई विचार है किसी बिजनेस को शुरू करने का, कोई नया विचार आप लाएं तो उसको अच्छे से जांच परख के जब आप उसे शुरू करेंगे उसमें भी आपको बड़ी सफलता मिल सकती है। स्टूडेंट जन को बता दें, अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप जॉब करने वाले हैं तो भी आपको बता दें आपके जीवन में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आने वाली है, क्योंकि विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी दोनों का ही आशीर्वाद आप लोगों को मिल रहा है। फ्रेंड्स, Tarot कार्ड बता रहे हैं कि आपके सर पर ईश्वर की कुछ ऐसी कृपा है कि अब आपको नए नए अवसर मिलने वाले हैं, बड़ा धन लाभ आपको हो सकता है। आपके जीवन में रुपए पैसे की कोई कमी नहीं रहने वाली है, अभी भी नहीं है, और अगर है तो भी कुछ लोगों के जीवन में थोड़ी परेशानियां जो चल रही थी फाइनेंस को रिलेटेड, वो सारी दूर होने वाली हैं। बहुत कॉन्फिडेंस के साथ आप आगे बढ़ें अपने कैरियर में, जो भी आप करने वाले हैं, जो भी आपकी योजनाएं हैं उसे आप बिल्कुल करें, कार्यान्वित करें, क्योंकि अब आपको बड़ी सफलता उसमें हाथ लगने वाली है। कुछ लोगों की लाइफ में अगर पार्टनर के लिए आप इंतज़ार करें, किसी विवाह संबंध के लिए आप इंतज़ार करें, तो आपको बता दें कहीं ना कहीं से कोई आपकी मन की इच्छा पूरी होने वाली है। अगर आप लव मैरिज चाह रहे थे तो आपके परिवार के लोग मान जाएंगे, या तो फिर आपका पार्टनर आपको प्रपोज करेगा खुद ही आगे आकर। तो किसी की भी अगर विवाह संबंधी इच्छा थी तो वो बहुत जल्द पूरी होने वाली है। बता दें आपको कि फाइनेंस से रिलेटेड भी आपकी कोई भी प्रॉब्लम अगर चल रही थी तो वो बहुत जल्द दूर होने वाली है। दोस्तों, बहुत अच्छा समय आपके जीवन में शुरू हो रहा है, बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बस सकारात्मक रहें, उस ईश्वर पर अपनी आस्था बनाकर रखें। फ्रेंड्स, एक छोटा सा उपाय है, आप शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा अवश्य करें, क्योंकि उनकी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। तो अगर आप चाहते हैं कृपा इसी तरह से बनी रहे, आप बिल्कुल उनकी पूजा जरूर करें। शुक्रवार के दिन अपने दरवाजे पर रेड कलर के सिंदूर से माता रानी के चरण बनाएं और इस तरह से हर शुक्रवार करने से आप खुद देखेंगे कि आपको बहुत जल्दी फ़र्क समझ में आएगा।
तो फ्रेंड्स, अब जिस किसी ने भी चुना है थर्ड नंबर के पाइल को, उनके लिए क्या कह रहे हैं Tarot card. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल में। जय श्री कृष्णा। आप सबके लिए क्या मैसेज लाए हैं Tarot card, देख लेते हैं जल्दी से। फ्रेंड्स, आपके लिए Tarot card यही कह रहे हैं कि अभी आपकी लाइफ में जिस ईश्वरीय शक्ति का हाथ है उनका नाम है जगत के पालनहार महादेव। जी हाँ, महादेव का हाथ आपके सर पर है। खाटू श्याम जी या तो फिर श्याम जी का जो भी अवतार आप मानते हैं, आपके इष्ट हैं, आप श्री कृष्णा के बड़े भक्त हैं, राधा रानी के भक्त हैं। ऐसा भी लग रहा है कि आपके ऊपर राधा रानी, माता रानी का हाथ है, तो आप माता के भक्त हैं। और फ्रेंड्स, आपके ऊपर महादेव की बड़ी कृपा रहती है। आप खुद भी दिल से उन्हें बहुत मानते हैं, बहुत आस्था आपकी रहती है उनके ऊपर। जब भी सोमवार का दिन आता है आप मंदिर जाते हैं, या मंदिर ना भी जा पाएँ तो आप सुबह से उन्हें याद करते हैं, उनका स्मरण करते हैं। आपके ऊपर उनका आशीर्वाद बना हुआ है। दोस्तों, एक बात और Tarot card आपको बताना चाह रहे हैं, एक मैसेज आपको दे रहे हैं कि अभी आपके जीवन में, कैरियर में कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि हो सकता है आपका ट्रांसफ़र हो, हो सकता है आपका जॉब चेंज हो। अगर स्टूडेंट हैं तो हो सकता है आपको कोई नए ऐसे कोर्सेज पता चलें जो आपको भविष्य में बहुत लाभ देने वाले हैं। एक और बात फ्रेंड्स यहाँ पर दिखाई दे रही है कि अब आपके जीवन में जो भी छोटी मोटी समस्याएं आ रही थी, जो भी आप अपनी इच्छाएं आप अपने मन में मार के रख लेते थे, आपके किसी भी कार्य को पूरा होने में बहुत अड़चनें आती थी, छोटे-छोटे से कार्य भी आपके होते नहीं थे, तो आपको बता दें अब आपके जीवन की सारी मुश्किलें दूर होते हुए दिख रही हैं। आप बहुत ही खुश मिजाज इंसान हैं, जिंदा दिल इंसान हैं। आपका नेचर ही ऐसा है कि आप जहाँ भी बैठ जाएं महफिल सज जाती है। दूसरों को हमेशा हंसने हंसाने का कार्य आप करते हैं। आपको बताएं कि आप जो खुशियाँ बांटने का काम करते हैं, अब ईश्वर आपके जीवन को भी खुशियों से भरने वाला है। देखिए, हमें नहीं मालूम है कि कल क्या होने वाला है, लेकिन हम आज अपनी हर परिस्थिति में खुश रहना अगर सीख लिया तो जीवन का सार यही है कि बस चेहरे पर मुस्कुराहट रखो, दूसरों में खुशियाँ बांटो। कितना भी धनवान व्यक्ति है फ्रेंड्स, अगर उसे सुख चैन नहीं है, खुशी नहीं है, तो उसके धन दौलत किस काम का। कहते हैं बहुत अच्छे पकवान हैं पर आप खा ही नहीं सकते।
तो फिर वो किस काम के? तो जो आपको मिला हुआ है आप उससे बहुत खुश रहते हैं, उन अवसरों का पूरी तरह से उपयोग करते हैं। आपके ऊपर कभी भी नेगेटिविटी हावी नहीं होती है। आप हमेशा दूसरों की मदद करते हैं, चाहे आप ही किसी प्रॉब्लम में क्यों ना आ जाएं। तो देखिए दोस्तों, आपकी जो अच्छी भावनाएं हैं, आप जो दूसरों की हमेशा मदद करना चाहते हैं, आपका दिल बहुत साफ है, आप बहुत सम कहें आपको बहुत अच्छी सोच रखने वाले हैं, इसलिए अब आपके ऊपर भी ईश्वर का ऐसा आशीर्वाद है कि जीवन की सारी समस्याएं दूर होने वाली हैं। आपके मन में कोई इच्छा है बहुत दिनों से दबी हुई, आपकी कोई इच्छा है, वो जॉब के लिए है या जिस चीज़ के लिए, वो आपकी पूरी होने वाली है। तो मन में किसी भी तरह का संदेह ना लाएं, अपनी आस्था को यूं ही बनाकर रखें। फ्रेंड्स, आपके परिवारजनों का साथ आपको मिलता रहे, इसके लिए आपको थोड़ा सा प्रयास करना होगा। आप अपने पेरेंट्स की कद्र ज़्यादा नहीं करते हैं, कई बारी उनकी बातों को इग्नोर करने लग जाते हैं, तो आप उनकी सेवा करें, अपने पेरेंट्स की बात ज़रूर मानें, वो हमेशा आपको सही सलाह देते हैं। आप दोस्तों को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं। थोड़ी सी सलाह है कि आप पहले अपनों का ख्याल रखें, अपने दोस्तों की बातों में आकर अपनों को इग्नोर करना सही नहीं है। कभी भी आपके पेरेंट्स ही आपका सबसे ज़्यादा भला चाहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपके जीवन की सारी मुश्किलें दूर होकर आपके साथ जो रहेंगे वो आपके परिवार के लोग ही रहेंगे। कितनी भी आप समस्या में आ जाएं, कुछ भी मुश्किल हो जाए, वो पेरेंट्स कभी आपका साथ नहीं देंगे। तो आपको ये समझना होगा कौन आपका अपना है, कौन आपका नहीं है। बहुत इमोशनल होकर डिसीज़न ना लें। तो फ्रेंड्स, हमारा आज का वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। अपने माइंड के सारे डाउट हमारे साथ शेयर करें, साथ ही राधे राधे के जयकारे लगाएं, जय माता दी के जयकारे लगाएं, हर हर महादेव लिखें और बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो आप तक यूं ही मिलते रहें। आपको बस यही करना है फ्रेंड्स कि सकारात्मक रहना है। जय माता दी, जय श्री कृष्ण।